मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, मैं हूँ रजनी और आप देख रहे हैं Rajni की recipe. और आज हम बना रहे हैं अपनी बेटी की फरमाइश पर कच्चे केले के चिप्स। बेटी को मेरी को बहुत अच्छे लगते हैं कच्चे केले के चिप्स। देखिए सारे चिप्स हमने बना ही लिए हैं और तो केले भी आए हुए थे क्योंकि हमारे यहाँ पर एक पेड़ लगा हुआ है तो बेटी ने कहा, मम्मी केले के चिप्स बना लीजिए। तो उसी की फरमाइश पर आज हम बना रहे जा रहे हैं कच्चे केले से चिप्स। तो हमने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर की जाए ये वीडियो। तो देखिए मैंने केले को ले लिया है और अच्छी तरीके से इन्हें पहले ही धो लिया है, क्योंकि जब केले को छीलते हैं उसके अंदर जो हल्का सा चिपचिपा पदार्थ होता है तो डस्ट लग जाती है। तो केले को आपको पहले ही धो लेना है। अगर आप पहले नहीं धो रहे हैं तो बाद में भी धो सकते हैं, लेकिन पहले धोंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो देखिए मैंने केले को सारों को धो लिया और अब इसे निकाल छील लेते हैं, यानी कि इसके ऊपर का जो पार्ट है वो निकाल लेते हैं। इसे दो भागों में निकालना पड़ता है। तो देखिए मैंने पहले भाग में जो केले का ऊपर का पार्ट है वो निकाल लिया है और अब देखिए इसके साइड के पार्ट भी हम निकाल लेते हैं। देखिए ये चाकू से मैं काट लेती हूँ और देखिए जो रह गया है छीलने वाले चाकू से नहीं निकल पाया है, उसे हम सादे चाकू से निकाल लेते हैं। और देखिए जो अब इसका जो पार्ट रह गया है उसे भी हम निकाल लेंगे धीरे धीरे कर कर। आपको जब भी केले को बनाना हो, यानी कि केले के चिप्स बनाने हो, तो उसके जो पार्ट है ऊपर का उसे निकाल लेते हैं। हल्का हल्का सा रह जाता है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो लेकिन जब भी आप केले के चिप्स बनाएं पहले उसे छील कर बिल्कुल ना रखें। उससे होता क्या है कि जो हम केले के चिप्स बना रहे हैं वो काले पड़ जाते हैं। तो जब भी आप केले के चिप्स बनाएं तो एक ही केले को छील लीजिए और देखिए, और उसी के बाद हम दूसरी केले छीलते हैं। तो देखिए मैंने एक ही केला छीला हुआ और उसका पार्ट बिल्कुल साफ़ कर दिया, आपको दिखा रही हूँ, आपको भी ऐसे ही रखना है। तो अब चलिए हम एक कढ़ाई में तेल हमने पहले गरम कर लिया है साइड में। अब मैं आपको इसके दिखा देती हूँ। देखिए ये ले लिया है, ये तो सभी के घर में होता है चिप्स काटने का। तो देखिए कढ़ाई में हमारा तेल हो गया है और अब मैं इसे देखिए दिखा देती हूँ। दोनों तरह से दिखाऊंगी, एक लंबा एक गोल जो चिप्स हम काटते हैं उसी तरीके से। देखिए मैंने लंबे पार्ट में इसे काट लिया है और देखिए अभी मैं दूसरा भी दिखा देती हूँ, कढ़ाई में दिखाऊंगी मैं अभी आपको। देखिए धीरे धीरे कर कर हमारी कढ़ाई में डल रहे हैं। अगर आपने आज तक केले के चिप्स नहीं खाए होंगे तो ज़रूर खाइए, बनाइए, बहुत ही हेल्दी होते हैं और बच्चों को ये बहुत अच्छे लगते भी हैं। आप इसे नाश्ते के टाइम पर बना सकते हैं या फिर आप सफ़र में जा रहे हैं बना कर ले जा सकते हैं। सबसे पहले तो ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और हेल्दी तो हैं ही। तो देखिए ये पार्ट जो बच गया है इसे हम अलग रख देते हैं और दूसरा हम केला छीलेंगे। देखिए मैंने वीडियो इसलिए बंद नहीं कही, की है कि कहीं आप ये ना सोच लें कि भाई हमें दिखा कुछ रहे हैं और बना कुछ रहे हैं। तो देखिए मैंने जो हमारे चिप्स हैं वो तल रहे हैं धीरे धीरे कर कर। हाँ, एक इसकी बात बता दूँ, ये सीक्रेट है। हम केले की जब चिप्स बनाते हैं तो केला अगर आपने ताज़ा लिया है मेरी तरह, क्योंकि मैंने ताज़ा केला लिया हुआ है, अभी ऊपर से ही पेड़ से कटवाया है डायरेक्ट, तो इसमें होता क्या है कि केले में मॉइस्चर होता है। अब उस पानी को सुखाने के लिए हमें तो कैसे क्रिस्पी बनेंगे भाई, तो उसके लिए सबसे पहले हमें करना क्या है कि गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखना है। अगर आपका जितना धीमा गैस का फ्लेम होगा और कढ़ाई में देखिए उसी तरीके से हमारे धीरे धीरे कर कर इसका पानी सूखता चला जाएगा और हमारे जो चिप्स हैं वो करारे और क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाएँगे। और इसे आप आ, साल दो साल जब तक जी करे रख सकते हैं, कभी ख़राब नहीं होने वाले हैं। अगर आपके जो चिप्स हैं वो बन नहीं रहे हैं तो उसमें यही कमी है कि आपने जो गैस का फ्लेम है वो तेज़ कर रखा है। ऊपर से तो आपके चिप्स सिक जाएँगे लेकिन अंदर से वो क्रिस्पी नहीं होंगे और बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो देखिए मैंने निकाल लिया है, आप देखिए धीरे धीरे कर कर मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगी, एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करनी है, पूरी वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना है। चलिए तो देखिए मैं इस झारे को निकाल लेती हूँ। और देखिए मैंने वो केला छीला नहीं था तो अभी आपके सामने ही इसे छील कर दिखाऊंगी। दोस्तों मैं याद दिला दूं आपको, अगर आपको मेरी बनी ये वीडियो पसंद आई तो please please like share subscribe करने में कंजूसी ना किया कीजिए, वो तो फ्री में ही होता है मेरे दोस्तों। तो देखिए सारे केले को हम अभी इसी वक्त आपके सामने छीलेंगे। अगर आपको बिल्कुल मार्केट जैसे बनाने हैं तो भाई यही स्टेप तो आपको फॉलो करनी ही होगी, नहीं तो आप छील कर भी रख सकते हैं। अगर आपको तो उसमें होता क्या है, वो काले पड़ जाते हैं, या फिर आप उन्हें काले नहीं रखना चाहते हैं तो नींबू रगड़ लीजिए। जैसे ही आपने सारे को छील लिया है उसके बाद आप उसमें सारे पे नींबू रगड़ कर रख लीजिए, तो वो हल्के कम काले तो पड़ेंगे लेकिन इतने नहीं पड़ेंगे। लेकिन आपने जैसे मैंने अभी ताज़े से बनाया तो बिल्कुल एकदम इतने बढ़िया बनेंगे कि मार्केट के चिप्स तो इनके सामने कुछ भी नहीं है। और सबसे बात बढ़िया बात तो ये है कि इसमें कोई मिलावट नहीं है, ये रियल है और आप इस तरीके की चीज़ें अपने घर पर ही बनाकर खाते हैं। मार्केट के पता नहीं तेल किस तरीके का, और आपने अपने घर पर ही बनाई है तो हेल्दी तो ये है ही। तो देखिए धीरे धीरे कर कर ये चिप्स इतने हमारे पकते हैं तो इतने हम करते क्या हैं कि हमारी जो दूसरी केले रखी हुई हैं वो भी हम छील लेते हैं। धीरे धीरे कर कर हमारी जो केले के चिप्स हैं वो पक रहे हैं। देखिए तो इतने हम इस केले को छील लेंगे।
और देखिए मेरे पास ये बहुत सारे केले आए हुए हैं। तो देखिए अब मैं इनका करूँगी क्या, क्योंकि सब्ज़ी तो इतनी बनती नहीं है कि सब्ज़ी तो एक दिन खा ले, दो दिन खा ले, इससे ज़्यादा तो होगा नहीं। तो हमारे पास बहुत सारे केले आए हैं तो अब मैं इनका यही करूँगी कि सारे केलों के चिप्स ही बना लूँगी। और चिप्स बनाकर इनको एक डिब्बे में बंद कर कर रख सकते हैं आप चाय के साथ, या फिर मेहमान आते हैं। और वैसे भी आजकल तो त्यौहार आने वाला है, तो आप इस तरीके के केले के चिप्स बनाकर अगर अपने फ्रेंड सर्कल में भेजते हैं या देते हैं तो वो खुद ही पूछेंगे कि भाई आपने बनाए कैसे हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और खाने में इनका जवाब नहीं है। करारे इतने कि आलू के चिप्स, जितने भी आपने चिप्स खाए होंगे सबसे बेहतर चिप्स बनने वाले हैं ये। तो धीरे धीरे कर कर देखिए हमारे चिप्स भी सीख गए हैं। जितने धीमी आंच पर आप इन्हें सेकेंगे उतने ही अच्छे बनकर तैयार होंगे ये हमारे करारे और क्रिस्पी चिप्स। हर स्टेप आपको फॉलो करनी है। मैं चाहती तो आपको बहुत जल्दी ये चिप्स बनाकर दिखा सकती थी, लेकिन थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएगी। लेकिन लंबी मैंने आप लोगों के लिए ही की है कि आप एक एक चिप्स की स्टेप देखें और उसी तरह से बनाएँ जैसे कि मैं बना रही हूँ। जल्दबाजी में कोई काम नहीं किया जाता। जल्दबाजी में जब भी हम कोई काम करते हैं वो अच्छा नहीं होता है। तो इसीलिए आपको हमेशा धैर्य से ही काम करना है और खाने में जितना धैर्य होगा उतना ही अच्छा आपका खाना बनकर तैयार होगा। खाने का स्वाद आपके हाथों में है। हर लेडीज़ अपने उनके हाथों में एक हुनर होता है खाने का। तो देखिए आप खाना जब भी बनाएं तो बहुत धैर्य से बनाएं। तो देखिए मैंने दूसरे चिप्स जो हैं अब मैं आपको दूसरे तरह से, जैसे कि आपने गोल चिप्स देखे होंगे, आलू वगैरह के हम चिप्स इसी तरीके से काटते हैं। तो देखिए मैंने वो भी आपको काट कर दिखा दिए हैं। इसी तरीके से हम दूसरे तरह से चिप्स बनाएंगे। दोनों तरह के चिप्स हम बनाकर आपको दिखाने वाले हैं। पसंद आपकी है कि आपको कौन से चिप्स ज़्यादा अच्छे बन लगते हैं। जो आपको अच्छे लगे वो आप बना सकते हैं। देखिए इन्हें भी हम धीरे धीरे कर कर ही बनाएंगे। ये चिप्स जब मैंने पहली बार बनाए तो आपको मैं क्या बताऊं, मैं अपने मुंह से आपकी तारीफ सोचेंगे कि भाई मैं इसमें तारीफ़ कर रही हूँ। नहीं भाई, तारीफ़ वगैरह नहीं है, ये तो मैं वो बता रही हूँ रियलिटी जो है। जब मैंने ये चिप्स बनाई और अपने ससुराल वालों को पहली बार जब सर्व करे तो सब ससुराल वाले मेरे हैप मान गए भाई केले के भी कभी चिप्स बनते हैं।
जब उन्होंने ये केले के चिप्स खाए तो वो तब से क्या होता है कि हमारे यहाँ खेतों में केले के पेड़ बहुत सारे लगे हुए होते हैं। साइड में जैसे ही बाग होते हैं तो उनके साइड में केले बो देते हैं तो वहाँ पर लगते हैं ये केले तो उन्हें निकाल कर ले आते हैं मेरे ससुर तो उसी से बनाते हैं हम ये केले के चिप्स और इन्हें साल भर स्टोर कर कर रखते हैं और जब मन करता है तभी हम इन्हें बना लेते हैं। तो देखिए करारे भी हैं, क्रिस्पी भी हैं और मेरी बेटी को तो ये बहुत बहुत पसंद आते हैं। मैंने आपको दोनों तरह के चिप्स बनाकर दिखाए हैं। दोस्तों, जो आपको पसंद हो वो आप बना लीजिए और आप भी मेरी तरह तारीफ़ के पुल, जैसे कि अब मेरी तारीफ़ होती है मेरे घर में खाने के नाम पर, मेरे हाथ में सभी कहते हैं कि आपके हाथ में जादू है। तो आप भी इसी तरीके से खाना बनाइए और खिलाइए नया नया। अगर आपके यहाँ नए नए खाने आप बना कर देते हैं, देखिए बुज़ुर्ग आदमियों को तो बहुत बहुत खुश होते हैं और देखिए उनका आशीर्वाद कभी खाली भी नहीं जाता है। तो इसीलिए आप अच्छे तरीके से खाना बनाकर सर्व कीजिए सभी को। तो देखिए आपकी तारीफ़ होगी। अब चलिए इसके लिए मसाला भी बना लेते हैं। मसाले में ले लिया हमने पहले चाट पाउडर लिया है एक चम्मच, काला नमक लिया है, ये सफ़ेद नमक लिया है, ऊपर से लिया हुआ है हमने ये हल्दी पाउडर यानी कश्मीरी लाल मिर्च, जिनका ये कलर वाली मिर्च होती है तो आपको यही लेनी है। और देखिए ये ले, ये बनाकर मैंने तैयार कर दी हैं, आपको दिखा देती हूँ। ये बहुत ही करारे और क्रिस्पी हैं, लेकिन इस वीडियो में हम, क्योंकि जहाँ हमारा घर है वहाँ ट्रेन <laughs> आती रहती है, तो देखिए ट्रेन की आवाज़ की वजह से इस वीडियो की हमने आवाज़ बंद कर दी है। बाकी मैं आपको दिखाई दिया है, बहुत ही करारे भी हैं और क्रिस्पी भी हैं। और देखिए जो हमने मसाला तैयार किया हुआ है वो मसाला भी हमने इसमें डाल दिया है। और देखिए अब मैं आपको, अगर ट्रेन ना आती तो इसकी मैं आपको आवाज़ भी सुना देती, लेकिन ट्रेन आने की वजह से इसकी आवाज़ नहीं आपको सुनाई देगी, तो मैंने इसलिए इसकी आवाज़ बंद कर दी है। तो देखिए बहुत ही करारे भी हैं, क्रिस्पी हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो मेरी पसंद आए तो please please like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों यारों में ज़रूर भेजें।